जय हिंद, नमस्कार मेरे सैनियों। जिन बच्चों का SSC GD का पेपर हो गया है, अब उनका एक ही क्वेश्चन आ रहा है बार बार कि सर physical कब होगा। अरे भाई, जिनका नहीं हुआ उनका तो हो लेने दीजिए, उनको पहले पेपर दे लेने दीजिए, क्योंकि जब तक उनका पेपर नहीं होगा तब तक तो physical नहीं होगा। अब ऐसा नहीं कि कभी नहीं होगा, हो सकता है कि कहीं आगे जाके ऐसा कर दे कि आज पेपर दो और कल physical दे दो, लेकिन अभी नहीं होगा इस भर्ती में। तो अब physical कब होगा? पहले तो आप सभी को पता है इस बात का कि अभी 10 जनवरी से पेपर स्टार्ट हुआ, 14 फरवरी तक पेपर चलने वाले हैं और 14 फेब को ये पेपर खत्म हो जाएंगे। तो मैं आपको बता देता हूं, 14 फरवरी के बाद में आगे घटना लगभग 24 या 26 फरवरी को, लाडलो 24 या 26 फरवरी को आपके पेपर आंसर की है वो आपको मिल जाएगी, यानी अगले 10 से 15 दिन में, क्योंकि इस बार जो भर्ती प्रक्रिया बहुत ही स्पीड से चल रही है। ध्यान रखिए 24 या 26 फरवरी तक आपको क्या होगा, आपकी पेपर की प्रतिलिपि मिल जाएगी, जिस प्रकार 2021 में मिली थी। तो उसमें लगा हुआ रहेगा कि आपका कौन सा सही गया है, कौन सा गलत गया है, वो पूरी की पूरी आप अपने आंसर की डाउनलोड कर सकते हैं अपने रजिस्ट्रेशन नंबर से। तो आपके सामने आंसर किया जाएगी लाडलो, और लगभग ये 2 से 3 महीना अवेलेबल रहती है, तो ये आ जाएगी। अब पहली जो कट ऑफ आएगी वो मार्च के पहले वीक में आएगी, ध्यान रखना, मार्च के फर्स्ट वीक। हो सकता है कि मार्च 10 तक ये आपके सामने आ जाए पहली कट ऑफ। आप बोलोगे सर इतना जल्दी? बिल्कुल इसमें कोई संदेह नहीं है। इस बार भर्ती प्रक्रिया है वो बहुत जल्दी चलेगी और बहुत ही स्पीड से चलेगी। तो कहने का मतलब है कि मार्च फर्स्ट वीक में या मार्च 10 तक आपकी कट ऑफ आ जाएगी physical के लिए। यानी जिन बच्चों की पास की लिस्ट आएगी कि कौन कौन से बच्चे physical देने जाएंगे उनके लिए। तो जिन बच्चों का पेपर अच्छा गया है अभी तक, उनको रनिंग शुरू कर देनी चाहिए अभी से ही। आप सभी को पता है कि इसकी जो रनिंग का क्राइटेरिया 5 किलोमीटर रनिंग है, 24 मिनट का समय है। लड़कियों के लिए 1600 मीटर की रनिंग है, लगभग 8 मिनट का समय है। तो जिनका पेपर अच्छा गया है, पेपर अच्छे के कैसे पता लगाए, आपकी पिछली जो आपकी स्टेट की जो कट ऑफ रही है उसकी आप डाउनलोड कर सकते हैं कट ऑफ, नहीं तो आप COMMANDO ACADEMY टेलीग्राम ग्रुप में भी उसकी पिछली कट ऑफ डाली हुई है, वहां से भी ले सकते हैं, उसको डाउनलोड कर लीजिए, देख लीजिए। अगर उसके अनुसार आपके नंबर अच्छे आ रहे हैं तो आपको physical शुरू कर देना चाहिए। अब मैं आपको बता रहा हूं कि जो physical कब से शुरू होंगे, तो लाड लो मार्च के अंतिम वीक से, मार्च लास्ट वीक, यानी लगभग 25 मार्च से पहले पहले आपके physical शुरू हो जाएंगे। हाँ, ये मैं डेट बता रहा हूँ physical के लिए, तो कट ऑफ जिस दिन कट ऑफ आएगी मार्च के सेकेंड वीक में या फर्स्ट वीक में, उसी टाइम पता चल जाएगा डेट की physical कब होगा आपका शुरू। लेकिन मैं बता रहा हूं लगभग 25 मार्च के बाद किसी भी डेट को आपका physical शुरू हो जाएगा। ये भर्ती प्रक्रिया इतनी फास्ट से चलनी है, इस बात का ध्यान रखिए। जो अंतिम में पेपर दे रहे हैं इन बच्चों के पास में मात्र 1 से 1.5 महीने का समय रहेगा, क्योंकि इनका physical भी फिर जो बच्चे पास करेंगे उनकी डेटें भी एंड में आएगी, जिनका पेपर एंड में आया उनकी physical की डेटें भी एंड में आएगी। तो लगभग अभी आपके पास में 2 महीने का समय है। 5 किलोमीटर की रनिंग, 24 मिनट का समय SSC GD में मेन रनिंग यही होता है, बाकी हाइट वेट होता है, उसका कोई बहुत बड़ा रोल नहीं है। समझ गए बात को? ये पहली कट ऑफ आपका इस डेट को आ जाएगा, इसमें कोई संदेह नहीं है। तो जिन बच्चों ने पेपर दे लिया है आप physical की अपनी तैयारी शुरू कर दीजिए। अगर आपका अच्छा पेपर गया है तो आपको अभी से physical में लग जाना है और 5 किलोमीटर की रनिंग शुरू कर देनी, ज़्यादा हार्ड नहीं होती है, आप शुरू कर दीजिए ताकि बेड़ा पार हो जाएगा लाडलो। जय हिंद, जय भारत।